Hello friend, welcome to my YouTube channel Shiksha Mahasagar. Friends, आज मैं आपको बताने वाला हूँ प्लांक रेडिएशन लॉ या प्लांक विकिरण नियम किसे कहते हैं। तो देखिए, इस नियम को समझने से पहले एक बेसिक सी बात आपको समझना बहुत ज़रूरी है। देखिए, कोई भी प्रकाशमान वस्तु से मतलब हमें प्रकाश दो रूप में प्राप्त होता है। ये प्रकाशमान वस्तु है, इससे प्रकाशमान मतलब जिससे हमें प्रकाश प्राप्त हो। एक तो होता है तरंग के रूप में और दूसरा होता है कण या पैकेट या बंडलों के रूप में। ये कण सूक्ष्म कणों के रूप में प्राप्त होता है। अब इन कणों को कहते हैं क्वांटा। कणों को कहा जाता है क्वांटा। तथा इन कणों के अंदर जो ऊर्जा होती है उसे कहते हैं फोटॉन ऊर्जा। फोटॉन ऊर्जा को ई से प्रदर्शित करते हैं, मतलब ई बराबर फोटॉन ऊर्जा होता है। तो इस प्रकार से फ्रेंड्स, अब हम आते हैं प्लांक का क्वांटम सिद्धांत किसे कहते हैं उस पर। देखिए फ्रेंड्स, सन 1900 में एम प्लांक ने किसी प्रकाशमान वस्तु के द्वारा उत्सर्जित विकिरणों का अध्ययन किया और उससे संबंधित एक नियम दिया जिसे प्लांक का विकिरण नियम या क्वांटम सिद्धांत कहते हैं। मतलब इस सिद्धांत का नाम प्लांक सिद्धांत क्यों रखा गया ये भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि इस सिद्धांत को जिस वैज्ञानिक ने दिया उनका नाम था प्लांक। क्या था? एम प्लांक। तो उन्हीं के नाम पर इस सिद्धांत का भी नाम रखा गया। मतलब जिस वैज्ञानिक ने इस सिद्धांत को दिया उस वैज्ञानिक के नाम पर इस सिद्धांत का नाम रखा गया। तो सन 1900 में क्या किया एम प्लांक ने, किसी प्रकाशमान मतलब जिस वस्तु से प्रकाश प्राप्त होता है उसके द्वारा उत्सर्जित जो विकिरणें थी उनका अध्ययन किया और उससे संबंधित एक नियम दिया, तो उसे ही क्या कहा जाता है, प्लांक का विकिरण नियम या क्वांटम सिद्धांत कहते हैं। अब देखिए फ्रेंड्स, उन्होंने ये नियम तो दे दिया, उसके बाद में इसकी कुछ विशेषता भी बताई। तो पहली विशेषता होती है किसी प्रकाशमान वस्तु से प्रकाश का उत्सर्जन सतत नहीं होता है। मतलब एक बल्ब ले लीजिए, उस बल्ब से जो प्रकाश आता है तो उस प्रकाश का उत्सर्जन कंटिन्यू नहीं होता है, उन्होंने यह भी बताया। फिर दूसरी विशेषता में बताया कि किसी प्रकाशमान वस्तु से प्रकाश का उत्सर्जन सतत न होकर सूक्ष्म कण, पैकेट या बंडलों के रूप में होता है, जिन्हें क्वांटा कहते हैं। जैसे कि मैंने आपको इस डायग्राम में बताया कि देखिए प्रकाश तो दो माध्यम से आता है, एक तरंग के रूप में और एक कणों के रूप में। तो देखिए ये कणों या बंडलों के रूप में आ रहा है यहाँ पर, और उन कणों को कहते हैं क्वांटा, और उनके अंदर जो ऊर्जा होती है उसे कहते हैं फोटॉन ऊर्जा, और फोटॉन ऊर्जा को ई से व्यक्त करते हैं। ये देखिए, अब एक किसी क्वांटा संबंधित फोटॉन ऊर्जा आवृत्ति के समान अनुपाती होती है, मतलब इस प्रकार से हो जाएगा यहाँ पर ई समानुपाती म्यू। तो देखिए यहाँ पर ई जो है वह है फोटॉन ऊर्जा और म्यू जो है आवृत्ति। तो ई मतलब ये फोटॉन ऊर्जा के क्वांटा संबंधित फोटॉन ऊर्जा आवृत्ति के समानुपाती होती है। अब यहाँ से ये समानुपाती हट जाएगा तो यहाँ पर आ जाएगा ई बराबर एच म्यू। यहाँ पर एच जो है वह है प्लांक स्थिरांक। एच क्या है? एच है प्लांक स्थिरांक। अब ये जो म्यू है फ्रेंड्स, तो म्यू के बराबर होता है फ्रेंड्स, यहाँ पर देखिए म्यू बराबर सी अपॉन लेमड़ा हुआ, तो हमने म्यू के स्थान पर ये मान रख दिया, तो ई बराबर H multiply C upon lambda आ गया। अब ये यहाँ पर ई बराबर होती है फोटोन ऊर्जा, म्यू बराबर होती है आवृत्ति, एच बराबर होता है प्लांक स्थिरांक, सी बराबर होता है प्रकाश का वेग और लेमड़ा बराबर होता है तरंग दैर्ध्य। जो तीसरी विशेषता है वह इस प्रकार है कि प्रत्येक प्रकाशमान वस्तु में ऊर्जा निश्चित होती है, अर्थात वह वस्तु ऊर्जा का अवशोषण और उत्सर्जन करती है। मतलब कोई बल्ब है तो उस बल्ब में ऊर्जा क्या होगी, एनर्जी जो होगी वह निश्चित होगी और वह निश्चित होने के कारण ऊर्जा का अवशोषण भी करेगी और उत्सर्जन भी करेगी। तो फ्रेंड्स इस प्रकार से प्लांक रेडिएशन लॉ है।